नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। आज अपने इस स्पेशल डे में हम बात करेंगे अभिनेता irrfan khan की, या यूं कहे कि बॉलीवुड के पान सिंह तोमर की, क्योंकि आज 7 जनवरी है और आज के दिन irrfan khan का birthday होता है। भले ही irrfan khan अब हमारे बीच में नहीं रहे, लेकिन उनके दमदार अभिनय के आज भी लोग कायल हैं। 1988 में जब मीरा नायक की फिल्म सलाम बॉम्बे पूरी दुनिया में धूम मचा रही थी, तो शायद ही किसी की नज़र उस दुबले पतले 18-20 साल के लड़के पर पड़ी हो, जो ले देकर कुछ ही सेकंड के लिए स्क्रीन पर आया होगा। लेकिन पहली दफ़ा irrfan khan को फिल्मी पर्दे पर देखा गया और लोग उनको भूल भी गए होंगे, लेकिन शायद ही कभी किसी ने ये सोचा होगा कि ये अभिनेता आगे चलकर न केवल बॉलीवुड में बल्कि हॉलीवुड में भी अपनी अदाकारी से सबके दिलों पर राज करेगा। irrfan khan का जन्म 7 जनवरी 1967 में राजस्थान के जयपुर में हुआ था। उनका जन्म भले ही पठान परिवार में हुआ हो, लेकिन उनके परिवार के लोगों का कहना था इसको किसी ब्राह्मण के घर में पैदा होना चाहिए था। irrfan khan की बॉलीवुड और हॉलीवुड की फिल्में ऑस्कर के लिए भी नॉमिनेट हुई हैं। स्पेशल डे में आज के लिए इतना ही। खबरों के लिए बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।